Hello everyone, my name is Preeti Singh और आज हम शुरू करने वाले हैं इंडियन ज्योग्राफी। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हम जानते हैं, भारत का भूगोल है वो दो भागों में बटा है, भौतिक भूगोल या फिजिकल ज्योग्राफी, मानव भूगोल या ह्यूमन ज्योग्राफी। और हमारा भौतिक भूगोल का पहला चैप्टर है भारत की स्थिति एवं विस्तार। तो आज स्टार्ट करते हैं भारत की स्थिति एवं विस्तार। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछती हूँ, निम्न में से किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती है? A Meghalaya, B Tripura, C Manipur, D Mizoram. और आप मुझे इसका जवाब कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और इसका जवाब दूंगी मैं आपको वीडियो के एंड में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। भारत की स्थिति एवं विस्तार। भारत की स्थिति एवं विस्तार शुरू करने से पहले हम जानते हैं कि महाद्वीपों का निर्माण कैसे हुआ। 1912 में वेगनर महोदय ने हमें ये बताया कि जो हमारा पृथ्वी है, जो सभी महाद्वीप हैं वो आपस में जुड़े हुए थे और उन्होंने उसे नाम दिया पेंजिया और बाकी के जो पानी का भाग था उन्होंने उसको नाम दिया पैंथलासा। जैसे जैसे टाइम पास हुआ, जो हमारा पेंजिया था वो दो भागों में बट गया, यूरेशिया और गोंडवाना, और धीरे धीरे हमारे महाद्वीपों का निर्माण हुआ। और इसके बारे में हम डिटेल में जब हम वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ेंगे तब जानेंगे। और अब बात करते हैं इंडिया की। जो हमारा इंडिया है वो यहाँ पर सिचुएटेड है और इसकी ये हमारा है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और नीचे वाले को बोलते हैं हम साउदर्न हेमिस्फीयर। जो हमारे इंडिया की जो सिचुएशन है उसको बोला जाता है उत्तरी पूर्वी। उत्तरी पूर्वी का मतलब है कि जो हमारा नॉर्थ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है और इधर से हमारा ये ईस्टर्न हेमिस्फीयर में आता है, ठीक है। तो हम इसको बोलते हैं कि जो इंडिया है वो हमारा उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में स्थित है, या हमारे इंडिया की सिचुएशन है वो उत्तरी पूर्वी है। अब हम बात करते हैं इंडिया की। ये हमारा इंडिया है और इंडिया कितने लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड में आता है। अब लैटिट्यूड क्या है, लॉन्गिट्यूड क्या है? ये हमारा ग्लोब है, मतलब पृथ्वी के जैसा ही हमने कुछ मान लिया कि पृथ्वी को हमने एक छोटा रूप दे दिया और उस पर हमने इमेजिनरी लाइंस ड्रॉ की। इनको हम बोलते हैं लॉन्गिट्यूड और इनको हम बोलते हैं लैटिट्यूड, या इनको बोला जाता है दिशा, अक्षांश और देशांतर। और इनके बारे में हम डिटेल में जब हम वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ेंगे तब हम इनको डिटेल से जानेंगे। तो अभी हमें क्या जानना है कि लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड होता क्या है। लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड किसी भी देश की टाइम और उसकी सिचुएशन की वो कहाँ पर स्थित है उसको निकालने के लिए हम यूज़ करते हैं। तो अब इंडिया कहाँ पर है? इंडिया आता है 68 डिग्री 7 मिनट 97 डिग्री 25 मिनट्स में आता है, ठीक है। जो मिनट है वो भी लेंथ की ही यूनिट है।
और नॉर्थ ईस्ट क्यों लगा? क्योंकि हम ईस्टर्न हेमिस्फीयर में आते हैं। ठीक, अभी हम ऊपर हमने किया है कि हमारी जो सिचुएशन है वो उत्तरी पूर्वी है, मतलब हम नॉर्थ ईस्ट की साइड आते हैं। और 37 डिग्री सिक्स एन मतलब नॉर्थ की साइड आते हैं, क्योंकि हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लाया करते हैं। 8 डिग्री 4 मिनट तक है, नॉर्थ की साइड है, क्योंकि हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आते हैं। तो जब हम अब क्या बात करते हैं, हम बात करते हैं जब हम गुजरात से अरुणाचल प्रदेश की तरफ जाते हैं तो हमारे पास दो घंटे का टाइम डिफरेंस आता है। और ये दो घंटे का टाइम डिफरेंस आता कैसे है? जब हम 68 डिग्री 7 मिनट से 97 डिग्री 25 मिनट तक जाते हैं तो ये ऑलमोस्ट 30 डिग्री का डिफरेंस आता है, यहाँ पे ऑलमोस्ट 30 डिग्री का। जब हम वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ेंगे तब हमें पता चलेगा कि जो एक डिग्री है वो फोर मिनट के इक्वल है। ठीक है, तो जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 120 मिनट्स आएगा, तो ये ऑलमोस्ट हमारा चार मिन सॉरी दो घंटे के बराबर है। तो इसलिए हम गुजरात से अरुणाचल प्रदेश की तरफ जाते हैं तो हमारा जो टाइम डिफरेंस है वो दो घंटे का आता है। अब हम बात करते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की। इसे कर्क रेखा भी कहा जाता है। कर्क रेखा हमें पता है ये हमारा ग्लोब है और यहाँ से हमारी इक्वेटर है जो हम ज़ीरो डिग्री पे मानते हैं, और इसके साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में है उसे हम कर्क रेखा बोलते हैं, और नीचे साढ़े तेईस डिग्री में साउथ में है उसे हम मकर रेखा बोलते हैं। ये क्या करती है? ये एक बेल्ट का काम करती है, मतलब कि अगर हम इसके ऊपर जाएंगे या इसे नीचे जाएंगे तो हमें सूरज की जो किरणें हैं वो तिरछी मिलेंगी। इस जोन में क्या होगा, हमें सूरज की किरणें हैं वो सीधी मिलेंगी, मतलब कि दोपहर के समय सूरज है वो बिल्कुल सिर पे होगा। तो अब हम बात करते हैं कहाँ कहाँ से गुजरती है। ये हमारी जाती है गुजरात से, राजस्थान से, मध्य प्रदेश से, झारखंड से, उड़ीसा से, पश्चिमी बंगाल से, त्रिपुरा से और मिज़ोरम से होके हमारी ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो गुजरती है। अब हमने जो पढ़ा है उस पे बेस्ड क्वेश्चंस हैं, ये हम क्वेश्चन लगाते हैं। कर्क रेखा निम्न में से किस राज्य से होकर गुजरती है? जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, बिहार या झारखंड? तो अभी हमने पढ़ा कि ये झारखंड से होकर गुजरती है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राज्य भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? झारखंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा। तो भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है तो वो हमारा मणिपुर है। निम्नलिखित नगरों में कौन कर्क रेखा से निकटतम दूरी पर स्थित है? अगरतला, गांधीनगर, जबलपुर या उज्जैन? तो हमारा आंसर हो जाएगा गांधीनगर।
और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और telegram लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अब हम बात करते हैं भारत की भौगोलिक संरचना की। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का सातवां बड़ा देश है, जबकि जनसंख्या की दृष्टि से यह विश्व का दूसरा बड़ा देश है। हमसे ऊपर चाइना है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत से बड़े छह देश हैं, रूस, कनाडा, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्राज़ील एवं ऑस्ट्रेलिया। भारत का संपूर्ण क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल का 2.42 परसेंट है, जबकि हमारे देश में कितनी जनसंख्या रहती है? Seven point seventeen point five percent मतलब जितनी टोटल वर्ल्ड की जब, की जो पॉपुलेशन है उसका सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट सिर्फ इंडिया में रहता है। 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि से विश्व के आठ बड़े देश हैं, चीन, भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, इंडोनेशिया, ब्राज़ील, पाकिस्तान, बांग्लादेश और रूस। भारत का उत्तर से दक्षिण मतलब यहाँ से हमारा जो दूरी है वो कितनी है, वो हमारी three two one four kilometre है। और जैसा हम लंबाई में है और चौड़ाई में कम है तो हमारी जो विड्थ है वो है two nine three three kilometre. और ये हमारा United Nation demographic year book 2009-10 का है, जिसमें सबसे बड़ा देश है Russia, then Canada, then USA, China, Brazil, Australia और फिर इंडिया। इंडिया है उसमें 28 स्टेट्स हैं और यूनियन आठ यूनियन टेरिटरीज़ हैं। और ये नई आठ यूनियन टेरिटरीज़ कौन सी हैं? ये है अंडमान एंड निकोबार, चंडीगढ़, दादर एंड नागर हवेली एंड दमन दीव, इनको मिलाकर एक कर दिया है, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, लक्षद्वीप, दिल्ली और पांडिचेरी। अब आपके लिए क्वेश्चन है, क्षेत्रफल में कौन सा राज्य सबसे बड़ा है? और आप मुझे इसका जवाब कमेंट सेक्शन में देंगे। भारत का मानक समय इलाहाबाद के निकट मिर्जापुर से गुजरने वाली 82.5 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा को माना गया है। मतलब कि हमने बात की थी, ये हमारा ग्लोब है, यहाँ पे कहीं पे भी हमने एक स्टैंडर्ड टाइम को मान लिया जिसको हम बोलते हैं ग्रीनविच, जिसके मतलब ये विषुवत रेखा है हमारी। इससे अगर हम ईस्ट की तरफ जाते हैं तो हमारा टाइम है वो इंक्रीज़ होता है और वेस्ट की तरफ जाते हैं तो हमारा टाइम है वो डिक्रीज़ होता है, मतलब हमने इसको ज़ीरो पे माना है। और इसी के हमने रेफरेंस में हम कहाँ पे हैं, हम हैं 82.5 डिग्री ईस्ट में हैं। तो जब हम हमने पहले पहले भी बात की थी कि एक डिग्री है, जो एक डिग्री है वो चार मिनट के इक्वल है, तो हम ग्रीनविच से 82.5 ईस्ट में है। तो जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास जो टाइम आएगा वो साढ़े पाँच घंटे आएगा। और ये कहाँ से गुजरती है? ये 82.5 डिग्री पूर्वी देशांतर पाँच राज्यों से होकर गुजरती है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और ओडिशा से होकर गुजरती है। अब एक क्वेश्चन है, भारत, भारतीय मानक समय एवं ग्रीनविच माध्य समय में कितना अंतर पाया जाता है? तो ये अंतर कितना पाया जाता है? ये अंतर है साढ़े पाँच घंटे का, वो प्लस में, क्योंकि हम ईस्ट की डायरेक्शन में हैं तो जब हम ईस्ट की तरफ़ जाते हैं तो टाइम है वो बढ़ जाता है। जैसे कि ग्रीनविच पर अगर बारह बजे हैं तो हमारे उस टाइम पे साढ़े पाँच बजे होंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं भारत का जो दक्षिणतम बिंदु है, साउदर्न मोस्ट पार्ट है, पॉइंट है, उसे कहा जाता है इंदिरा पॉइंट, जो या फिर उसे कहा जाता है पिग्मेलियन पॉइंट कहा जाता है। हमें पता है कि 2004 में सुनामी में उसका बहुत बड़ा जो पार्ट था वो डूब गया था। और जो हमारा नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट है उसे कहा जाता है इंदिरा कॉल, जो जम्मू कश्मीर में है। और जो हमारा वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट है उसे कहा जाता है गुहार मोती, जो गुजरात में है। और जो हमारा ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट है वो है किबिथू, और जो अरुणाचल प्रदेश में है। जो अब हमारा इंडिया है वो सिक्स मेन रीजन्स में डिवाइडेड है, और वो है ये जो है हमारा मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ का पार्ट, इसे ये सेंट्रल इंडिया में आता है। और हमारा ईस्ट इंडिया बंगाल के जो आसपास का जो पार्ट है वो सारा हमारा ईस्ट इंडिया में आता है। नॉर्थ इंडिया पंजाब हरियाणा वाला सारा, पंजाब हरियाणा दिल्ली यूपी ये सारा है नॉर्थ इंडिया में आता है। और नॉर्थ ईस्ट में आती है हमारी ये सेवन सिस्टर्स। उसके बाद है हमारा south India. South India Kerala Karnataka वाला जितना भी पार्ट है वो सारा का सारा साउथ इंडिया में आएगा। एंड उसके बाद है वेस्ट, वेस्टर्न इंडिया, ये हमारा जो गुजरात और महाराष्ट्र का जो पार्ट है वो सारा का सारा हमारा वेस्टर्न इंडिया में आता है। अब हम बात करते हैं कि भारतीय सीमा, भारत है वो बाईस हज़ार सात सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर अपनी सीमा शेयर करता है। उसकी स्थलीय सीमा है पंद्रह सौ पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर स्थलीय सीमा है और तटीय सीमा है सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर। और ये किस किस के साथ शेयर करता है? ये अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान, म्यांमार, बांग्लादेश के साथ शेयर करता है। ठीक है। और अब हम बात करते हैं कि ये हमारी आ, हमें पता है कि जो भारत है ये हमारी कितनी कितनी सीमा शेयर करता है। जैसे पाकिस्तान के साथ तैंतीस सौ तेईस किलोमीटर शेयर करता है, चाइना के साथ three four eight eight kilometre शेयर करता है। ठीक है, और अब हम देखते हैं कि पाकिस्तान के साथ हमारे कितने राज्य हैं जिनकी सीमा लगती है। जो पाकिस्तान के साथ हमारे चार राज्य हैं जिनकी सीमा लगती है, वो है गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू और कश्मीर। चीन के साथ हमारे पाँच राज्य हैं जिनकी सीमा लगती है, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। नेपाल के साथ है हमारे उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम। भूटान के साथ है सिक्किम, पश्चिम बंगाल, असम, अरुणाचल प्रदेश। बांग्लादेश के साथ है पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, मिजोरम। म्यांमार के साथ है अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम। अफगानिस्तान के साथ जम्मू कश्मीर जो पीओके है। भारत की कुल सत्रह राज्य हैं जो पड़ोसी देशों के साथ सीमा शेयर करते हैं, सीमा से जुड़े हुए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं कोस्टल एरियाज़ की, या फिर हम बोलते हैं तटरेखा, जो समुद्र तट से जिनकी सीमा लगती है वो राज्य हैं हमारे गुजरात, दादर एंड नागर हवेली एंड दमन दीव, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ओडिशा और वेस्ट बंगाल। ये वो राज्य हैं जिनकी जो तटरेखा को, जिनकी समुद्र के साथ तटरेखा है। तो अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछती हूँ, which state has the longest coastal line in India? मतलब किस राज्य की सबसे लंबी तटरेखा है? तो आप उसका जवाब मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। तो यही है हमारा क्वेश्चन। उसके बाद है इंटरनेशनल बॉर्डर्स। इंटरनेशनल बॉर्डर्स में क्या है, पाकिस्तान के साथ जो हमारी आ, पाकिस्तान और भारत जो सीमा शेयर करते हैं उसको बोला जाता है रेड क्लिफ। और जो चीन और भारत जो बॉर्डर शेयर करते हैं उसे कहा जाता है मैकमोहन। और अफ़गानिस्तान के साथ जो हमारा बॉर्डर शेयर होता है उसको कहा जाता है डुरंड लाइन। अब क्वेश्चन है, भारत और चीन के बीच सीमा रेखा क्या कहलाती है? तो अभी हमने कहा कि भारत और चीन के बीच में जो सीमा रेखा है वो मैकमोहन कहलाती है। ठीक है, और अब बात करते हैं ब्रिटिश इंडिया एम्पायर 1947 की भारत और बांग्लादेश का विवाद। बांग्लादेश के साथ 41 वर्ष पुरानी सीमा विवाद का समाधान करते हुए संसद ने 7 मई 2015 को सर्वसम्मति से भारत और बांग्लादेश के बीच कुछ बस्तियों व भूमि क्षेत्रों के आदान प्रदान को स्वीकृति देने वाले 119वें संविधान संशोधन विधेयक को मंजूरी मंजूरी प्रदान की है। इसके द्वारा 1974 में हुए भारत बांग्लादेश सीमा समझौते को लागू किया जाएगा। अब इससे भारत को क्या क्षेत्रफल प्राप्त होगा? पश्चिमी बंगाल का तेईस सौ अठानवे पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फाइव किल वर्ग किलोमीटर, मेघालय का दो सौ चालीस point five seven eight kilometre और त्रिपुरा का one thirty eight point four one kilometre. और बांग्लादेश को जो क्षेत्र प्राप्त होगा वो होगा पश्चिम बंगाल का one nine five seven point five nine जो है वो क्षेत्र प्राप्त होगा। अभी हमने किया कि जो भारत और पाकिस्तान की जो सीमा रेखा है उसको कहा जाता है रेड क्लिफ। अब हम बात करते हैं, क्वेश्चन है आपके लिए, भारत के निम्नलिखित राज्यों के समूहों में से कौन सा समूह पाकिस्तान से सीमा बनाता है? तो इसका जवाब हो जाएगा पंजाब, जम्मू कश्मीर, राजस्थान तथा गुजरात। ठीक है, अब बात करते हैं, अब हम बात करते हैं पाक स्ट्रेट की, पाक बे की और गल्फ ऑफ मन्नार की। तो पाक स्ट्रेट का मतलब है कि दो लैंड मासेस हैं, मतलब कि दो भूभाग हैं और उनको एक पतली सी जलधारा उसको अलग कर रही है, तो उसको उसको कहते हैं कि पाक स्ट्रेट है वो। ठीक है, जो इस साइड जो एरिया है वो उसे बोला जाता है, ये पाक बे है, ये जो बोलेंगे इसको पाक बे बोलेंगे, और ये जो दो लैंड मासेस को अलग करती है उसको हम बोलते हैं पाक स्ट्रेट। और जो इस साइड जो जलधारा बनती है उसे कहते हैं गल्फ ऑफ मन्नार कहा जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट की, मतलब कि इंडिया जो और भी देश हैं वो इंडियन आ, मतलब कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आते हैं, मतलब भारतीय उपमहाद्वीप में ही आते हैं। वो कौन-कौन से हैं? पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका और मालदीव्स। ये हमारे छः नेबरिंग कंट्रीज़ हैं जो आ, हमारे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आते हैं। और चलिए आगे चलते हैं। अब हम बात करते हैं हमारी भौगोलिक संरचना की। अब हम, हमने शुरू में ही बोला था फिज़िकल फीचर्स, मतलब जो इंडिया है उसके हर जगह पे मतलब अपनी ही एक अलग खूबी है। तो जैसे हम बात करते हैं ये ऊपर का पार्ट, तो ये द हिमालयन रेंज में आता है। ठीक है, जब हम उससे थोड़ा नीचे आते हैं द नॉर्दर्न प्लेन्स आते हैं, मतलब मैदानी भाग आता है। और इस साइड हमारा है इंडियन डेजर्ट है, और इस साइड ये सारा हमारा डेक्कन प्लेटू में आता है, मतलब हमारा पठार आते हैं। इस साइड हमारे ईस्टर्न घाट है और इस साइड हमारे वेस्टर्न घाट्स हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है then do like, share and subscribe to our channel. Thank you.